कि हलो दोस्तों कैसे हो आज हम फिर से आपके लिए के नया चैप्टर के पूरा एक बैस हम लोग लांच कर रहा है और इसमें मैं आपको अप्लाइट फिजिक्स पढ़ाऊंगा जैसे कि सब ने बता दिया होगा कि कि से लिए अधर सब्जचेक्ट पढ़ाएंगे इसके बार दूसरे सब रहेंगे जो किष्टि बढ़ाएंगे और इसके बार इंजिनेर्ड रहेंक तर दिफिरेंट होंगे और मैं आपको फिजिक्स पढ़ाऊँगा एक उसमें का कुछ तालुकात होना चाहिए क्यों बढ़ कि पदार्स ले लेते हैं याउाइरी रूप से देखा जाता है तो क्या होता है कि वह आपके फिजिक्स के लिगता है तो इसमें कुछ चैप्टर यह उनिट ईंट दाइमेंसिन इसके बारे में देखेंगे कि यूनिट टाइमेंसिन इने भी में होता है और एक बात बताओं कि मैं इंग्लिस के रुपें पढ़ाउंगा इंग्लिस कर आपकी तूर देग डियान देगी अगर आप बी-टेक करने जाते हो या इंटर के बाद आप कुछ बी कोर्स करते हो डिप्लोमा कहीं जाते हो आपको इंग्लिस की मोस्ट नेसेसरी पड़ेगी अगर आप इंटर के बाद जी आईटी लेवल की कोई भी तैयारी करते हो तो उसके लिए भी इंग्लिस किया सकता पड़ती है तो यह वाद ध्यान रखते हैं कि इंग्ल कि सब कितना है कि इस लिए इसों कि आपको यह बूक का अगर खत इसको देखा जाए तो इसमें थ्री गैसा होगा इसे यह कैसे और इसमें और कि तो इसमें क्या हो गया है और जैसे कि आपका हो गया घर हो गया रूम हो गया तो तो यह होता है तो यह होता है कि वह मतलब कितनी साइट का अध्यान कर गया ठीक है फोर्स जैसे कि आपको उसमें कोई आसकता नहीं होगी क्या करते हैं कि समझ में आप तभी नहीं आती है क्योंकि वह रट्टा मारते हैं जड़त तो क्या होता है जड़तों को वह यह देखेंगे कि अगर कोई वस्त होती है प्रेड़ननाय प्रेड़त नहीं थे यह तो मीदी में दोकेदी हुआ टो सिख़ेंगे नहीं रखोल पड़्बॉं तो इसके बाद है यह सावुन मैं तो इसमें क्या करेंगे कि अगरा曼 कोई दे रहे तो यह कया सब्सक्राइस बाखेंगा तो जिस को होता है किसी पार्टिकल को या किसी आपजेक्ट को क्या करना होता है कि उसको रोकना होता है है तो उसमें हम तो होता है तो कैसे फिरेगे डिरि दीपीँ में घ्री चलती रहती है फिर अच्र cuentine में हमें का मतलब है कि उसमें मोने हो रही है निए 집लर का मतलब होगा होगा है क्षोड काम होता है यही है deputy लाइंगे का मतलब दूसरा होता है mais तो लोग अवर्क मलब क्या होता है जैसे कि एक कोई दीवाल है ऐजे अगर कोई बिक्ति है दीवाल में धक्का लगा रहा है करिए कि दिवाल को धक्का देता रहा तो उसमें क्या हुआ कि उसने तो काम तो अगर वह डेली लाइस के उसमें देखा जाए तो उसने काम किया लेकिन अगर फिजिक्स की लेंगुजे देखा जाए तो उसने काम नहीं किया कैसे नहीं किया अब वह इस चैपर गहता हम सब इनर्जी का अब रोटेशनल मोसन में क्या होता है कि यह इसमें क्या होता है कि रोटेशनल मोसन में आज एसी परटेंगी प्लानेट सेठलाएट है तो इस को यह होता है और प्लानेट सेटलैट अभी तो सब européenच सब्सक्राइन और समय का हुआए शाधी हुआ कि इसमें सब्सक्राइब करते हैं में पुरी पाने की परपरटी के आए कि फिजिक्स में है इसके बाते हैं आपका हो गया इसे हैं इमेजिनेशन के रूप में एक मारका रहा है इसमें कुछ हीट है इसकी हीट इसमें ट्रांसफार्मेशन हो रही है यह हीट तब तक ट्रांसफार्व होती रहेगी जब तक कि अगर मालेजें इसमें 10 की है इसमें इसमें इससे क्या करते हैं ताफी साम मलब होता है इकलियूबियम अब आसने चैटर पढ़ा होगा अपने इकलियूबियम का उसी का है इकल जब तक दोनों को नहीं हो जाएगा तब तक ऐसे होता है ठीक है तो यह मैंने अपनी फिजिक्स के अंतर कर बता लिए कि इन जब देटिज कार्ड मेकाइनिक्स आप है अदिक और यह मेकाइनिकल के लिए मोस्ट यूजफिल फिजिट टर्व है ठीक है और एक बता दूँ जबाव लोग इंटर ने पड़ते हैं तो इंटर में मेकाइनिकल फिजिक्स पड़ते हैं इंटर हाइफ फश्ट यह नाइन इन्वेस्ट अब क्लासों में मेकाइनिकल फिजिक्स पड़ते हैं क्वांटम फिजिक्स जवाब बोड़त कि पूट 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 गया बई चला लेगा कि बंद भी आख और पूट